सभी दोस्तों को नमस्कार। मित्रों, मारवाड़ का, मेवाड़ का इतिहास कंप्लीट हो गया एंटीबायोटिक के रूप में, आपका मारवाड़ का इतिहास कंप्लीट हो गया एंटीबायोटिक के रूप में, और अब हम लोग बात करने जा रहे हैं बीकानेर का राठौड़ राजवंश। और एंटीबायोटिक वे सीरीज जो समय की तो बचत करता है, लेकिन उसके अलावा हमें मैटर भी कहां काफी देखे जा रहा है। बात करते हैं हम लोग बीकानेर में राठौड़। ये आपका जो बीकानेर है, बीकानेर बाद में बसेगा, जो आपका राजस्थान का जो उत्तरी भाग है आप लोगों का, तो उसे हम किसी जमाने में जांगल प्रदेश, योद्धे प्रदेश के नाम से जानते थे। तो राजपूताना प्रदेश का उत्तरी भाग जांगल प्रदेश कहलाता था और पूर्व में यहां राज्य रहा है। बढ़िया सवाल बनता है, राठौड़ों से पहले कौन रहे? तो आपके जोइया रहे, योद्धे रहे, इसलिए श्री गंगानगर हनुमानगढ़ को आज भी हम योद्धे प्रदेश के नाम से जानते हैं। मित्रों, सांखलों और भाटियों ने राज्य किया है। राठौड़ों से पहले हम बात करें, राठौड़ों से पहले जांगल प्रदेश में राज्य किसने किया है? तो हमके राठौड़ों से पहले जांगल प्रदेश में राज्य किया है वे आपके सांखला और भाटियों ने किया है। ये बढ़िया क्वेश्चन आपका बनता है, सांखला और किसने किया है? भाटियों ने किया है। दूसरी बात, अब यहां राठौड़ आए कहां से उसकी बात कर रहे हैं हम लोग। तो राव जोधा, राव जोधा मारवाड़ से थे और राव जोधा, आपको कहानी बताई मैंने, राव जोधा के आपके एक पुत्र का नाम था सातलदेव। सातलदेव छोटा था और उनकी मां का नाम जासमदेव था। तो राव बीका जोधा ने अपने पुत्र सातलदेव जो कि छोटा था उसे उत्तराधिकारी बनाया और राव बीका को उत्तराधिकार से क्या कर दिया, वंचित कर दिया। राव बीका से पिता ने कहा कि बेटा ऐसा कर रहा हूं, बीका ने कहा कोई बात नहीं पापा, आप प्रिय रानी के पुत्र को क्या बनाइए, राजा बनाइए। अगर बीका के अंदर बहुत बड़ा ताकत होगी, साम्राज्य होगा, तो निश्चित तौर से मैं एक बहुत बड़ा साम्राज्य खड़ा कर दूंगा। हालांकि पिता राव जोधा, तो राव जोधा के बड़े पुत्र नीबा था, लेकिन उनकी मृत्यु हो गई, तो राव बीका इनके बड़े पुत्र हैं। मां का नाम नौरंगदेव। अगस्त 1438 को जन्म हुआ और 1465 में वहां से रवाना हुआ। 1465 में आया और ये इलाका क्या कहलाता था, जांगल प्रदेश कहलाता उस जमाने में। क्या कहलाता, जांगल प्रदेश कहलाता था। तो ये इलाका आपका जांगल प्रदेश है। जांगल प्रदेश में आके 1465 में क्या रखी, नींव रखी। लगा कि ये साम्राज्य मेरा स्थायी हो सकता है, तो आपके 23 वर्ष बाद यानी आपके 1488 में इन्होंने एक नगर बसाया। उस नगर का नाम है बीकानेर नगर। तो बीकानेर नगर बसाया, ये नगर अक्षय तृतीया के दिन बसा, यानी आखा तीज के दिन बसा, इसलिए आखा तीज यानी अक्षय तृतीया को बीकानेर स्थापना दिवस मनाते हैं। इतना ही नहीं, इन्होंने यहां एक प्रयास और किया था कि आपके एक गढ़ बनाने का, लेकिन बना नहीं पाया, तो वे गढ़ आपका बीकाजी की टेकरी कहा कहलाता है, बीकाजी की टेकरी। और इसी जगह आगे जाके आपका राय सिंह है, यहां इसी पुराने गढ़ के स्थान पर नींव रखेगा, इसलिए उसका नाम क्या रखा है, जूनागढ़ रखा है। तो बात क्लियर हुई कि आपके मारवाड़ के शासक राव जोधा की रानी नौरंगदेव का पुत्र राव बीका ने जांगल प्रदेश में 1465 में राठौड़ वंश की क्या रखी, नींव रखी। और ये वंशावली समझा रखी है आप लोगों को। राव बीका 1465 से 1504 इनका शासनकाल रहेगा। और बात करें हम राव बीका की, देखिए।
तो पिता का नाम राव जोधा हो गया, बात क्लियर हुई, ठीक है, कि आपके मां का नाम नौरंगदेव होगा। अगस्त 1438 को जन्मे, चौदह में जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की क्या रखी, नींव रखी। जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की नींव कब रखी, तो आप कहेंगे चौदह रखी। पहली बात, राज्य चिन्हों पर जय जांगलधर बादशाह, क्लियर है कि जांगलधर, हमके जांगल प्रदेश है तो जय जांगलधर बादशाह अंकित होगा। चौदह को दिन था बारह अप्रैल, चौदह दिन था बारह अप्रैल को अक्षय तृतीया का दिन था, वैशाख शुक्ला तृतीया थी। कौन सा? वैशाख शुक्ला तृतीया थी। आपके यहां नगर बसाया, वे बीकानेर स्थापना दिवस आज ही मनाते हैं। बीकाजी की टेकरी किंतु बना नहीं पाया। इसी स्तर पर राय सिंह ने जूनागढ़ दुर्ग बनवाया। और ये आपका जो आपका यहां से एक मार्ग निकलता था, एक मार्ग आप लोगों के अजमेर का, एक मार्ग मुल्तान का, एक मार्ग नागौर का। तो तीनों मार्ग जहां मिलते थे उसे राती घाटी का मार्ग कहते थे। और राती घाटी के मार्ग में शहर बस गया, इसलिए राती घाटी का शहर इन्हें कहते हैं, ये ध्यान रखना। और राती घाटी का दुर्ग हम जूनागढ़ कहते हैं। नागणेची माता का मंदिर बनवाया, क्यों नहीं बनवाएगा? इनके पिता, इनके बाप राव जोधा की कुलदेवी नागणेची माता, तो बीकानेर में भी नागणेची माता का मंदिर है। और ये तय हुआ था अपना, जब वहां से राज्य छोड़ के आए तब, कि पिता आपकी मृत्यु के बाद, आपके निधन के बाद आपके राज्य चिन्ह मुझे मिलने चाहिए, लेकिन राव सूजा जो कि मारवाड़ के शासक है, उन्होंने राज चिन्ह देने से इंकार कर दिया। इसी बात को लेके राव बीका का युद्ध हुआ, लड़ाई हुई, किससे? राव सूजा से। ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए। बात करें अब राव बीका, राव बीका के जो पुत्र हुए हैं उनका नाम है राव नरा। राव नरा आपके एक साल तक रहेंगे, 1504 से 1505, और राव लूणकरण 1505 से 1526 तक शासन करेंगे। तो सीधी सी बात है, राव बीका के बाद में इनका पुत्र राव नरा जो कि मात्र एक साल के लिए राजा रहेगा, मात्र एक साल के लिए राजा रहेगा, वे राव नरा रहेगा। और फिर क्योंकि निसंतान मृत्यु हुई, नी पुत्र मारा गया, तो इनका भाई, बेटा नहीं, राव नरा बेटा नहीं, राव, इनका भाई राव लूणकरण 1505 में राजा बना और 1526 तक राजा रहा। तो राव बीका के दो पुत्र राजा बनेंगे। क्रम में राव नरा आएगा, कहीं आप गलती से कर बैठो और राव लूणकरण कर दो, आपसे क्रम लगवाता है आजकल। तो ये आपका बीकानेर में राठौड़ वंश की स्थापना हुई। एक एक करके हम आगे बढ़ते रहेंगे। तो आप टेलीग्राम को सब्सक्राइब कर लेना, आपके वहां राय राजवंशी इतिहास के नाम से मैंने PDF डाली हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम साहब।